हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel hashtag creative arti porwal में। दोस्तों मैं हूं आरती और आज हम बात करेंगे एक ऐसे स्टेट की जहां पर MOP-UP ROUND की काउंसलिंग के लिए लेटेस्ट शेड्यूल निकाला गया है। ये बिल्कुल अभी अभी वेबसाइट पर ऑफिशियल नोटिस आई है। दोस्तों इसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों आपको पूरी न्यूज़ बताती हूँ। दोस्तों government of Puducherry centralised admission committee CENTAC Pondicherry engineering college campus Puducherry की ये नोटिस है। MBBS mop up counselling important instruction mode of counselling, ये सारी इसमें हम आपको, अ, इंफॉर्मेशन देंगे। In view of the Covid pandemic mop up counselling will be done through web conferencing. Mop up counselling for NRI, government quota seats and management quota MBBS seats will be done on 13 January Wednesday. Uh, link will be sent to all the candidates who deposit fee money in advance. दोस्तों, अ, कोविड के कारण ये जो आपकी MOP-UP COUNSELLING है ये कॉन्फ्रेंस पे होगी, यानी ऑनलाइन होगी, ऑफलाइन नहीं होगी। और ये 13 जनवरी को वेडनेसडे को पूरी होगी। अ, ये आपके एनआरआई के लिए भी है, जनरल कोटा के लिए भी है और मैनेजमेंट कोटा के लिए भी है। तीनों के लिए भी यहाँ सीट अवेलेबल है। इसके अलावा इसमें लिखा है link will be send to all the candidates. कुछ बच्चों ने पहले से ही फीस डिपॉजिट कर रखी है तो उनको लिंक सेंड कर दिया गया है। In case of difficulty in any participating through web conferencing due to, uh, connectivity issue, the candidates will be allowed to call on the phone numbers. अगर आपको, uh, कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम आती है ऑनलाइन में तो आप इन नंबरों पे फ़ोन भी कर सकते हैं। MOP-UP COUNSELLING का शेड्यूल देख लीजिए। 13 जनवरी को ये काउंसलिंग होगी और 9 बजे सुबह एनआरआई कोटा की होगी। इसके बाद 9:30 बजे गवर्नमेंट कोटा की होगी, उसमें गवर्नमेंट कोटा के कैंडिडेट्स पार्टिसिपेट करेंगे। 10 बजे गवर्नमेंट कोटा की जो सीट्स हैं वो all UT of Puducherry candidates can participate, even the candidates who have joined are allowed to slide if they want. अगर वो वहाँ पर, अ, ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसको स्लाइड कर सकते हैं। और बा-, 12 बजे जो है लगभग 12:30 बजे मैनेजमेंट कोटा सीट्स की, अ, होगी। ऑल इंडिया बेसिस पर है ये, तो ऑल इंडिया कोटा की ही काउंसलिंग है। एलिजिबिलिटी आपको बता दूं, स्लाइ-, स्लाइडिंग क्या चीज़ है। Students who have joined college till second round counselling are also eligible for MOP-UP COUNSELLING. इस काउंसलिंग में जिन्होंने सेकेंड राउंड में सीट अलॉट हो गई थी, ज्वाइन भी कर लिया था, उनको भी एलिजिबिलिटी दी गई है इस MOP-UP ROUND को ज्वाइन करने की। तो this is done based on the consideration that a candidate should be able to choose the college of his choice based on merit.
Sliding is allowed. Sliding का मतलब बच्चों इसमें ये है कि आपने अगर पहले कोई चॉइस फिल की थी तो उसको स्लाइड करके आप दूसरी चॉइस फिल कर सकते हैं, मतलब इसमें चॉइस फिलिंग भी दी गई है। और ये तीन पेज की नोटिस है, इसको ध्यान से देख लीजिएगा। नेक्स्ट लिखा है कि students who were allowed seat in second round but have not joined are eligible for mop up counselling but the registration fee paid during second round will be forfeited. अगर आपने सेकेंड राउंड में जो एलिजिबल थे MOP-UP ROUND के लिए लेकिन आपने सीट अलॉट हुई थी, ज्वाइन नहीं किया था, तो आपको इस केस में तब भी आप MOP-UP ROUND में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन आपकी जो फी है वो फॉरफिटेड हो जाएगी। सीट मैट्रिक्स बता दें, ट्वेल्थ जनवरी 2021 बाय 11 बजे तक in the CENTAC website update हो जाएगी। 11 जनवरी को इसका सीट मैट्रिक्स निकाला जाएगा, यानी कल। Candidates are requested to evaluate their chance based on the vacancies and CENTAC will not be responsible for not calling anyone for counseling. अब फी पे, फी पेमेंट बता देते हैं, फीस क्या है इसकी। During mop up counselling seats will be allotted only after the entire tuition fee fees paid, otherwise seat will not be allotted. For this purpose candidates can either transfer the fee in advance to CENTAC bank, uh, account using dashboard through net banking. Net banking से आपको पहले पूरी फीस जमा करनी, वही बच्चे इस काउंसलिंग में, अ, पार्टिसिपेट कर सकते हैं। In case NEFT transfer amount credited will be refunded if seat is not allowed. अगर आपको कोई सीट अलॉट नहीं होगी तो आपका जो ये नेट बैंकिंग का डीडी है ये आपको रिटर्न कर दिया जाएगा आप ही के अकाउंट में, जिस अकाउंट से आप इसको बनवाएँगे। Students who have already paid full fee need not to pay again. Students who wish to participate for government quota and management quota can pay only the fee prescribed for management quota. तो जो बच्चे, अ, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं गवर्नमेंट कोटा के, मैनेजमेंट कोटा के, वो पे कर सकते हैं फ़ी को, और मैनेजमेंट कोटा के लिए भी अगर उनको गवर्नमेंट कोटा के हैं तो मैनेजमेंट कोटा में भी आप ट्रांसफ़र हो सकते हैं। Students who wish to participate for government quota alone need to pay, pay fee prescribe for government quota only. यानी जो दोनों कोटा में, अ, काउंसलिंग कराना चाहें वो दोनों की फीस अलग-अलग जमा करेंगे, और जो एक कोटा में कराना चाहे वो एक ही में फीस जमा करेंगे। Government quota alone need to pay fee prescribe for government quota only. Students who had paid registration fee during second round and who were not allotted with any seat can pay the balance fee after adjusting the registration fee. In case the seat is not allotted, the amount will be refunded within 1 week to the same account. जिन्होंने सेकेंड राउंड में सीट मिल गई थी और वो फिर MOP-UP ROUND में काउंसलिंग कराना चाहते हैं तो उनको फीस उतनी ही देनी होगी जितना दोनों में डिफरेंस होगा, और वही सी फीस उनकी जो है चल जाएगी। लेकिन जिन्होंने सेकेंड राउंड में सीट मिल गई थी लेकिन ज्वाइन नहीं किया है, फीस नहीं जमा की है, उनको पूरी फीस MOP-UP ROUND के लिए सबमिट करनी है। और MOP-UP ROUND में अगर आपको सीट नहीं मिली तो आपको वो स-, फीस जो है रिफंड कर दी जाएगी। और forfeiture of fees in case of non joining क्या है? If the student fails to join the allotted college after mop-up counseling and if the college is not able to fill the seat from the one ten list sponsored by CENTAC, then entire tuition fee will be forfeited. Where the college is also to fill the seat, the fee paid after deducting 2 lakh rupees will be refunded after 6 months time. अगर आपको, अ, सीट खाली रह जाती मॉपअप काउंसलिंग के बाद, कोई कॉलेज इस सीट को भरने में नहीं, वन टू टेन के रेशियो में भी बुलाया जाएगा, the entire tuition fee will be, तो जो पूरी ट्यूशन फी है उसकी वो फॉरफिटेड हो जाएगी। Where the college is able to fill the seat, ठीक है। ये आपको बता दें 2 लाख रुपए उसको जो है, अ, डिडक्ट करके वापस कर दिए जाएँगे, 2 लाख रुपए उसमें काटे जाएँगे और 6 मंथ के बाद उसको वो वापस कर दिए जाएँगे। क्योंकि बच्चों जब सीट अलॉट हो जाती है, अगर आप तब नहीं ज्वाइन करते हैं तो कुछ पैसे आपके, अ, जो है कुछ धनराशि जब्त कर ली जाती है। Therefore, it is advised that the candidates make a considerable decision before taking the seat in mop-up counseling. इसीलिए mop-up counseling में आपको, अ, पार्टिसिपेट करने से पहले पूरी तरह से सोच लेना चाहिए कि अगर हमें सीट अलॉट हो गई तो आपको वो सीट लेनी पड़ेगी, अदरवाइज आपके पैसे डिडक्ट हो जाएँगे। नेक्स्ट पेज पे इन्होंने निकाला है ज्वाइनिंग डेट देख लीजिए। Student should join on or before 3 P M 14 जनवरी को 3 बजे तक या 3 बजे के पहले आपको ज्वाइन कर लेना है। Can report either physically or through online in view of the COVID restriction. आप इसमें ऑनलाइन भी, आ, अपने आप को ज्वाइन कर सकते हैं। रिजर्वेशन बता दें, mop up counselling will be done in session. In first session reservation will be allowed and all candidates in the respective category will be called. Thereafter unfilled seats will be converted into unreserved seats and offered as per merit mop up. Counseling will be done separately for government and management quota seats. Conversion of vacant seats will be done as per the guidelines issued by Health Department, Government of Puducherry. Mop up round में जो मेरिट बनेगी वो आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग बनेगी और इसमें कोई भी, जैसे अगर आप अनफिल्ड सीट्स है वो कन्वर्ट कर दी जाएगी अनरिजर्व सीट्स में, अगर जैसा कि इंस्ट्रक्शन में पुडुचेरी के दिया होगा। और जो गवर्नमेंट एंड मैनेजमेंट कोटा की सीट्स हैं उसके लिए काउंसलिंग हो रही है और कन्वर्जन किस तरह से होगा वैकेंट सीट्स का, ये गाइडलाइंस आपको हेल्थ डिपार्टमेंट के गवर्नमेंट ऑफ पुडुचेरी की वेबसाइट पर दे दी जाएँगी। अब इंस्ट्रक्शन क्या है कैंडिडेट्स के लिए? Candidates will be called in the order of merit. Please see the C matrix, evaluate your choices and accordingly decide for participate in counselling. Documents आपको क्या चाहिए? Result, rank letter issued by NBE, documents for reservation claimed और प्रूफ ऑफ फी पेड, जो आपने फी पे की है उसका प्रूफ यानी उसकी स्लिप चाहिए। Expressing willingness for one is to ten list, अब अगर आप इसके लिए इच्छुक हैं for mop up counselling, CENTAC will be sponsoring the list of interested candidates to the college against the incident vacancies that arise after mop up counselling in the ratio of one is to ten. That is यानी स्ट्रे वैकेंसी काउंसलिंग जिसको आप कहते हैं, अगर मॉपअप के बाद कोई सीट वैकेंट रह जाती है तो स्ट्रे वैकेंसी काउंसलिंग होगी। If 5 vacancies are there then there are 50 candidates meritlist will be sponsored. Candidates who are already registered with CENTAC will be required to enter their choice to participate in the 1 is to 10 list to be sponsored to the college after mop-up round for incident vacancies. If any candidates who have already joined will be excluded from the 1 is to 10 list. Please note that the names of the candidates who have not expressed willingness will not be sponsored. तो जो बच्चे इच्छुक हो उनको अपना नाम देना होगा और रजिस्टर करना पड़ेगा। जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है MOP-UP round के लिए वो तो वैकेंसी, उसमें जिनका नाम नहीं आया वो स्ट्रे वैकेंसी के लिए अपने आप ऑटोमेटिकली उनका नाम हो जाएगा। लेकिन और जो फ्रेश कैंडिडेट भी अगर पार्टिसिपेट करना चाहेंगे तो उनको मौका मिलेगा। Already join will be excluded from one is to ten list. तो जिन्होंने, जिनको सीट मिल जाएगी वो स्ट्रे वैकेंसी में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। उसके बाद please note that the names of candidates who have not expressed willingness will not be sponsored. तो इस चीज़ को बहुत ध्यान से देखिएगा, ये बहुत अच्छी न्यूज़ है, पुडुचेरी की वेबसाइट पे निकाली गई है। इसमें मॉपअप की काउंसलिंग का इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए, मोड दिया हुआ है। इसके बाद कहा गया स्ट्रे वैकेंसी काउंसलिंग के लिए भी निकाला गया है अगर सीट्स वैकेंट रह गई तो। दोस्तों जैसा कि आपको पता ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग के बाद ये स्ट्रे वैकेंसी की ये भी साथ साथ State Quota की भी चल रही है। तो अगर आप उसमें सीट नहीं मिल, मिलती है तो आप State Quota की काउंसलिंग में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये पूरी न्यूज़ थी पुडुचेरी की। अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिए। आपको ऐसे ही latest news मिलती रहेंगी। Thank you.